तो आज हम बात करेंगे Allahabad high court group C and D के बारे में पूरा विस्तार से बात करेंगे दोस्तों। उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए। इससे क्या होगा दोस्तों, जैसे ही Allahabad HIGH COURT से कोई भी नोटिफिकेशन आती है सबसे पहले आपको देखने और सुनने को मिलेगा। तो आइए दोस्तों, समय ना गवाते हुए चलते हैं अपनी वीडियो की ओर। जैसा कि दोस्तों आप सभी को बेसब्री से इंतज़ार है Allahabad HIGH COURT के रिजल्ट को लेकर के। तो दोस्तों आप लोगों का रिजल्ट जो है 22 अप्रैल को आने वाला था, लेकिन आया नहीं। फिर आप लोगों को जो है एक्सपेक्टेड टाइम मिला कि अब 25 तक शायद आ सकते हैं, लेकिन दोस्तों आपको 25 को भी रिजल्ट नहीं देखने को मिलेगा। काहे कि दोस्तों 25 को जो है आपके यूपी बोर्ड के रिजल्ट आने वाला है दोस्तों, तो कहीं ना कहीं आप लोगों के रिजल्ट में बाधा बन सकता है, क्योंकि बहुत बड़ी रिजल्ट आती है दोस्तों यूपी बोर्ड का, आप सभी को पता ही है। तो आपके रिजल्ट में कहीं ना कहीं बाधा बन सकती है। तो ऐसे में आप लोग जो है दोस्तों अपनी रिजल्ट का इंतज़ार जो है 27 से 28 अप्रैल के बीच में आप लोगों का रिजल्ट आने की संभावना है दोस्तों, एक अनुमान है। और बात करते हैं दोस्तों, आइए कटऑफ के बारे में विस्तार से बात करेंगे। उससे पहले कुछ बेसिक नॉलेज जान लेते हैं, क्या कब एग्ज़ाम हुआ था, थोड़ा सा फोकस करेंगे, ज़्यादा नहीं। तो जैसा कि दोस्तों आप लोगों को पता होगा, Allahabad HIGH COURT की तरफ से इतनी वैकेंसियाँ थी, कौन-कौन से पोस्ट थे। तो सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं ग्रुप सी में। ग्रुप सी का एग्ज़ाम आपका जो हुआ था पच्चीस और पच्चीस और छब्बीस मार्च को हुआ था। नहीं दोस्तों, पच्चीस और छब्बीस मार्च को आपका एग्ज़ाम हुआ था। और इसकी पोस्टें थी दोस्तों कितनी थी, एक हज़ार इक्कीस पोस्ट इसकी थी। और आपका स्टेनो का एग्ज़ाम हुआ था, स्टेनो पोस्ट जो तीस और इकतीस को एग्ज़ाम हुआ था दोस्तों, इसकी पोस्ट थी आपकी ग्यारह सौ इक्यासी पोस्ट था दोस्तों। और ग्रुप डी का एग्ज़ाम जो हुआ था दोस्तों दस अप्रैल को हुआ था आपका, सेकेंड स्टेज की बात कर रहे हैं दोस्तों। और आपकी टोटल पोस्ट इसकी इसमें जो है सोलह सौ निन्यानवे पोस्ट थी दोस्तों। और ड्राइवर का एग्ज़ाम हुआ था, ड्राइवर में जो है आपके छब्बीस पोस्ट थे। और ड्राइवर का एग्ज़ाम आपका जो है बारह फरवरी को ही करा लिया गया था दोस्तों। तो ये थी दोस्तों आप लोगों की बेसिक नॉलेज थी एग्ज़ाम से रिलेटेड। तो दोस्तों आइए हम कटऑफ को विस्तार से पहले ग्रुप डी का जो है डिस्कस करते हैं, उसके बाद ड्राइवर का करेंगे, फिर आगे बढ़ते हैं दोस्तों। तो जैसा कि दोस्तों ग्रुप डी में मैं दो सौ में बता रहा हूँ, दोनों स्टेज को मिला करके आपका कट ऑफ जाने वाला है। अगर आप यू आर से हैं तो आपको एक सौ बहत्तर प्लस मार्क्स होने चाहिए दोस्तों, तब आप एकदम सेफ हैं। आप डॉक्यूमेंट के लिए तैयार रहिए, अपना डॉक्यूमेंट बनवा करके रखे रहिए दोस्तों, क्योंकि एग्ज़ाम कट ऑफ रिजल्ट आने के बाद से आपको बीस से पच्चीस दिन का टाइम दिया जाएगा दोस्तों। उसमें आप लोगों को धांधली हो जाएगी कि कब जल्दी से कितना जो है डॉक्यूमेंट रेडी करे। तो आप लोग पहले से ही जो है डॉक्यूमेंट रेडी करके रखिए दोस्तों, डॉक्यूमेंट रेडी रहेगा तो कहीं जाएगा नहीं। आइए बात कर लेते हैं ई डब्ल्यू एस की कट ऑफ क्या, क्या रहने वाली है दोस्तों। तो ई डब्ल्यू एस की कट ऑफ जो है आपको एक सौ अड़सठ प्लस रहने वाला है दोस्तों ई डब्ल्यू एस का कट ऑफ। वहीं बात कर लेते हैं दोस्तों ओ बी सी का कट ऑफ कितना रहने वाला है, तो ओ बी सी में कट ऑफ आपका दोस्तों जो है एक सौ सत्तर प्लस रहने वाला है दो सौ में दोस्तों। और चलिए देख लेते हैं एस सी वालों का कट ऑफ कितना रहने वाला है दोस्तों। अगर आप एस सी से हैं, एक सौ पैंसठ प्लस मार्क्स आपके आ रहे हैं तो आप बेफिक्र होकर के अपने डॉक्यूमेंट वगैरह रेडी करके रखिए दोस्तों। आप लोगों को डीवी के लिए बुलाया जाएगा दोस्तों। डीवी के लिए जो है दोस्तों दो गुना स्टूडेंट को बुलाया जाएगा, दो से तीन गुना बुलाया जाएगा दोस्तों। और बात करते हैं एसटी वालों का कट ऑफ कितना जाएगा, तो एसटी वालों का कट ऑफ जो है एक सौ साठ प्लस जाएगा दोस्तों। एक सौ साठ प्लस अगर आपके मार्क्स हैं तो आप बेफिक्र होकर के तैयारी करिए। ये था दोस्तों आपके ग्रुप डी का जो है Expected cut off था दोस्तों। कट ऑफ कोई भी बताता है, रियल कट ऑफ तो बता नहीं पाता है दोस्तों। एक अनुमानित कट ऑफ होता है जो कई साल के कट ऑफ को एनालिसिस करके कट ऑफ आप लोगों को दिखाया जाता है दोस्तों। तो कुछ भाइयों का कमेंट आ रहा था कि आप ड्राइवर का पोस्ट कम है तो आप लोग ड्राइवर का जो है कट ऑफ नहीं बताते हैं। तो दोस्तों हम बताते हैं आप लोगों को ड्राइवर का कट ऑफ क्या रहने वाला है। तो ड्राइवर का कट ऑफ जो है दोस्तों सेकंड स्टेज की बात कर लेते हैं तो आपका अगर सत्तर प्लस मार्क्स है, यू आर से हैं, तो आप एकदम सेफ हैं दोस्तों। क्योंकि दोस्तों थोड़ी कट ऑफ आप लोगों की हाई लगेगी, लेकिन पोस्ट कम है ना दोस्तों, इसलिए आपकी कट ऑफ थोड़ी हाई जा सकती है। और ई डब्ल्यू एस से हैं तो ई डब्ल्यू एस से आपको जो है छाछठ प्लस मार्क्स चाहिए। ओ बी सी से हैं दोस्तों तो ओ बी सी से आपको जो है अड़सठ प्लस मार्क्स चाहिए। और एस सी से हैं अगर आप तो आपको अगर तिरसठ प्लस है तो आप सेफ हैं दोस्तों। आप लोग अपना डॉक्यूमेंट रेडी करके रखिए। और एस टी से हैं अगर आप दोस्तों तो वहीं आपके अंठावन प्लस मार्क्स अगर आते हैं तो आप एकदम बिल्कुल सेफ हैं। तो दोस्तों ग्रुप सी वालों का जो है और स्टेनो वालों का कट ऑफ जो है हम अगली वीडियो में लेकर आएंगे, क्योंकि दोस्तों वीडियो थोड़ा लंबा हो जा रहा है। आप लोग एक प्यारा सा कमेंट करिएगा, हम आप लोगों के लिए वीडियो लेकर के आ जाएंगे दोस्तों। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए। और दोस्तों जाते जाते मैं आप लोगों को कहना चाहूँगा, प्लीज़ आप लोग अपना डॉक्यूमेंट पहले से ही रेडी करवा के रखे रहिए। आपका रिजल्ट और कट ऑफ आता रहेगा दोस्तों, उसका इंतज़ार में अपना टाइम मत बर्बाद कीजिए, आप लोग तैयारी भी करते रहिए। और चलिए दोस्तों इसी के साथ अपना वीडियो समाप्त करते हैं। धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में।